हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम एडवर्ब की डिग्रीज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो जिस प्रकार से एडजेक्टिव की थ्री डिग्रीज होती हैं, positive degrees, comparative degree और superlative degree. तो जिस प्रकार से एडजेक्टिव की थ्री डिग्रीज होती हैं, उसी प्रकार से एडवर्ब की भी यही थ्री डिग्रीज होती हैं। सबसे पहले बात करते हैं एडवर्ब की positive degree की। तो एडवर्ब की positive degree का यूज हम तब करते हैं जब हम बिना कोई comparison किए यह बताएँ कि कोई कार्य कैसे होता है, कब होता है, क्यों होता है और कहाँ होता है। ठीक है, तो जब हमें इस प्रकार की इंफॉर्मेशन किसी सेंटेंस में देनी हो तो हम एडवर्ब की positive degree का यूज करते हैं। आइए कुछ एग्जांपल्स के द्वारा इस चीज़ को समझते हैं। तो ये दो एग्जांपल्स हैं। फर्स्ट एग्जांपल को अगर हम देखें तो ये एग्जांपल है सोहन रन्स फास्ट। अब इस सेंटेंस में ये जो फास्ट वर्ड है, ठीक है, ये फास्ट वर्ड जो है ये इस रन वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। इस सेंटेंस का मीनिंग है सोहन तेज दौड़ता है। तो ये जो शब्द है ये हमें बता रहा है कि सोहन दौड़ता है तो वो कैसे दौड़ता है, हाउ। तो ये हाउ का रिप्लाई है। तो ये एक ऐसा शब्द है जो एक्शन को डिस्क्राइब कर रहा है, तो एक्शन को डिस्क्राइब करने वाले शब्द एडवर्ब होते हैं। दूसरा, इस सेंटेंस में सोहन के दौड़ने का किसी और पर्सन के दौड़ने से कोई comparison नहीं किया जा रहा है, तो यहाँ पर इसको positive degree में लिखा गया है। ठीक है, यहाँ पर इसको positive degree में लिखा गया है। सेकेंड एग्जाम्पल में सुरेश वॉक्स स्लोली। अब इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है कि सुरेश धीरे धीरे चलता है। अब यहाँ पर ये जो स्लोली वर्ड है ये इस वॉक जो एक्शन है इसको डिस्क्राइब कर रहा है। इसका मतलब है सुरेश चलता है तो कैसे चलता है, तो ये फिर से हाउ का रिप्लाई है। ठीक है, और यहाँ पर सुरेश के चलने का किसी और पर्सन के चलने से कोई comparison नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर इसको भी positive degree में रखा गया है। तो यहाँ इन एग्जाम्पल्स में ये दोनों ही शब्द फास्ट और स्लोली, ये यहाँ पे एडवर्ब हैं क्योंकि ये दोनों शब्द एक्शन को डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो जब भी किसी सेंटेंस में हम कोई ऐसे शब्द यूज करते हैं जो एक्शन को डिस्क्राइब करते हैं तो उन शब्दों को एडवर्ब कहा जाता है। तो इस तरह से ये positive degree में है और एडवर्ब की positive degree हम तब यूज करते हैं जब हम बिना कोई comparison किए ये बताएँ कि कोई कार्य कैसे होता है, कब होता है, कहाँ होता है और क्यों होता है। ठीक है, तो इस तरह से हम positive degree का यूज़ करते हैं। उसके बाद आते हैं comparative degree पे। तो हम comparative degree का यूज़, एडवर्ब की comparative degree का यूज़ हम तब करते हैं जब हम टू ग्रुप्स ऑफ पीपल, ठीक है, जब हम टू ग्रुप्स ऑफ पीपल या थिंग्स, जब हम टू ग्रुप ऑफ पीपल्स या थिंग्स के एक्शन को कंपेयर कर रहे हो, ये मान लीजिए दो ग्रुप हैं, ठीक है, अब ये दो ग्रुप हैं तो दोनों ग्रुप्स के पर्सन्स ने या थिंग्स ने कोई एक्शन किया, उस एक्शन को हम कंपेयर कर रहे हैं। तो कंपेयर करने के लिए हम जिस शब्द का यूज़ करेंगे वो एडवर्ब होगी, और वो एडवर्ब हम किस फॉर्म में लिखेंगे, वो comparative फॉर्म में लिखेंगे, मतलब उसकी जो डिग्री होगी वो comparative degree होगी। दूसरा, हमें ये हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हम comparative या superlative degree यूज़ करते हैं एडवर्ब की, तो वो हाउ का रिप्लाई होती है। चलिए ये एग्जाम्पल लेते हैं। तो ये एग्जाम्पल आप देख रहे हैं, trains go more slowly than planes. अब दो ग्रुप हैं, यहाँ पे दो ग्रुप्स का जिक्र किया जा रहा है। एक ग्रुप्स में ट्रेन्स हैं, ठीक है, एक ग्रुप में ट्रेन्स और दूसरे ग्रुप में प्लेन्स हैं। अब इन दोनों के एक एक्शन का जिक्र किया जा रहा है इस सेंटेंस में, वो एक्शन है गो, ठीक है, ये ट्रेन्स भी गो करती हैं, प्लेन्स भी गो करती हैं। तो ये जो दो ग्रुप हैं, इन ग्रुप्स में जो भी हैं, मतलब ट्रेन्स या प्लेन्स, उनका एक्शन क्या है, गो। अब इस एक्शन को कंपेयर किया जा रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर जिन, जिसके एक्शन को कंपेयर किया जा रहा है यहाँ पे, ठीक है ना, जिन थिंग्स के एक्शन को कंपेयर किया जा रहा है वो दो ग्रुप्स के हैं, एक ग्रुप और दूसरा ग्रुप। तो यहाँ पर ये comparative degree यूज़ की गई है, मोर स्लोली, ये स्लो की comparative degree है। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। इस एग्जाम्पल को देखिए, Sohan runs faster than Mohan. अब यहाँ पे दो ग्रुप हैं, ठीक है, दो ग्रुप हैं, एक में सोहन है और एक में मोहन है। अब इन्होंने क्या एक्शन किया, रन। अब हम इसको कंपेयर कर रहे हैं। इसको कंपेयर करने के लिए ये एडवर्ब यूज की गई है, फास्टर। अब यहाँ पे ये जो एडवर्ब है ये हायर डिग्री को एक्सप्रेस कर रही है। अब हायर डिग्री को एक्सप्रेस कर रही है तो हमें सबसे पहले किस ग्रुप को मेंशन करना है जिसके एक्शन की डिग्री हायर है दूसरे ग्रुप की बजाय। अब दूसरा ग्रुप यहाँ को कहाँ पे है, मोहन का। जैसे यहाँ पे फर्स्ट एक ग्रुप किसका था, ट्रेन्स का, तो ट्रेन्स के, ट्रेन्स के जाने की जो डिग्री है वो लोअर है, किसकी बजाय लोअर है, प्लेन्स की बजाय। दूसरा ग्रुप क्या है यहाँ पे, प्लेन्स। तो इसी प्रकार से यहाँ पे सोहन मोहन की बजाय तेज़ दौड़ता है, तो कौन तेज़ दौड़ता है उसको हम सबसे पहले लिखेंगे सोहन, क्योंकि यहाँ पर हम ये बता रहे हैं तेज़ दौड़ना, मतलब यहाँ पे जो एक्शन की इंटेंसिटी है वो हायर है दूसरे ग्रुप की बजाय। तो इस तरह से हम comparative degree का यूज़ करते हैं।
एक बार फिर से मैं आपको रिमाइंड करा दूँ कि हम एडवर्ब की comparative degree का यूज़ तब करते हैं जब हमें दो ग्रुप्स के एक्शन को कंपेयर करना हो, ठीक है ना। जब हमें दो ग्रुप्स के एक्शन को, ये ग्रुप्स ग्रुप में पर्सन भी हो सकते हैं, थिंग्स भी हो सकती हैं। जैसे यहाँ पे पर्सन है, यहाँ पे थिंग्स है। तो जब हमें टू ग्रुप्स ऑफ पीपल या थिंग्स के एक्शन को कंपेयर करना हो तो हम comparative degree का यूज़ करते हैं। दूसरा, हमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी ध्यान रखना है कि हमें ये देखना है कि जो एडवर्ब हम यूज़ कर रहे हैं वो हायर डिग्री को एक्सप्रेस कर रही है, लोअर डिग्री को एक्सप्रेस कर रही है। अगर वो हायर डिग्री को एक्सप्रेस कर रही है, जैसे यहाँ पे, तो हम सबसे पहले उस ग्रुप को लिखेंगे जिसके एक्शन की डिग्री हायर है दूसरे ग्रुप की बजाय। अब यहाँ पे जैसे लोअर डिग्री को एक्सप्रेस कर रही है ये एडवर्ब, तो हम सबसे पहले उस ग्रुप को मेंशन करेंगे जिसके एक्शन की डिग्री लोअर है दूसरे ग्रुप की बजाय, ठीक है। तो इस प्रकार से हम comparative degree का यूज़ करते हैं। अभी हम एडवर्ब की comparative degree यूज़ करते हैं तो comparative degree के बाद देन का प्रयोग करते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए ये comparative degree है तो यहाँ पे देन का यूज़ किया गया है। यहाँ पे ये comparative degree है तो इसके बाद देन का यूज़ किया गया है। तो इस प्रकार जब भी हम किसी भी सेंटेंस में अगर एडवर्ब की comparative degree यूज़ करते हैं तो उस comparative degree के बाद देन का प्रयोग करते हैं। आइए अब देखते हैं एडवर्ब की superlative degree. तो एडवर्ब की superlative degree का प्रयोग हम तब करते हैं जब हम एक व्यक्ति या एक वस्तु के एक्शंस की तुलना दूसरे व्यक्तियों या दूसरी वस्तुओं के एक्शंस के साथ करें, ठीक है। तो एक तरफ तो क्या होगा, एक तरफ तो कोई एक पर्सन होगा या कोई थिंग होगी, दूसरी तरफ टू और मोर देन टू, ठीक है, पर्सन्स या थिंग्स, पर्सन्स या थिंग्स। तो इस तरह से अगर हम तो कोई एक व्यक्ति या कोई एक वस्तु, इनके एक्शंस की तुलना, इनके एक्शंस की तुलना अगर हम टू या मोर देन टू पर्सन्स या थिंग्स के एक्शन के साथ करें, ठीक है ना, तो हम superlative degree, एडवर्ब की superlative degree का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि जो comparison हो रहा है वो किसके साथ हो रहा है, एक्शन का एक्शन के साथ, ठीक है ना। तो जब भी हम किसी एक व्यक्ति या एक वस्तु के एक्शन की तुलना दूसरे दो या दो से ज़्यादा व्यक्तियों या वस्तुओं के एक्शन के साथ करें तो हम एडवर्ब की superlative degree का प्रयोग करते हैं। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल देखिए, Kamal sang the most beautifully of all the boys. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, कमल के एक्शन की तुलना दूसरे जो लड़के हैं उनके एक्शन के साथ की जा रही है। एक्शन क्या है, गाना। तो यहाँ पर कोई ग्रुप होगा, इसमें ये बॉयज़ हैं, इन्हीं बॉयज़ में एक कमल नाम का बॉय है, ठीक है ना। इन सबने जो है गाना गाया, सभी ने ब्यूटीफुली गाना गाया, लेकिन एक ने सबसे ज़्यादा गाया, सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुली गाया। तो यहाँ पे एक पर्सन जो कि कमल है, इसके एक्शन की तुलना जो दूसरे जो बॉयज़ हैं इनके एक्शंस के साथ की जा रही है। तो यहाँ पे एडवर्ब की superlative degree का यूज किया गया है, द मोस्ट ब्यूटीफुली। जब भी हम एडवर्ब की superlative degree का यूज करते हैं तो इसके साथ डेफिनेट आर्टिकल का यूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है Sohan runs the fastest in the group. इस सेंटेंस में कहा गया है कि सोहन जो है वो ग्रुप में सबसे तेज़ दौड़ता है। तो यहाँ पर हमें क्या समझ में आया कि सोहन नाम का लड़का है वो दौड़ता है, किससे तेज़ दौड़ता है, ग्रुप में सबसे ज़्यादा। अब इसका मतलब क्या है कि ये ग्रुप होगा, अब ग्रुप में कुछ लड़के होंगे ये, ठीक है ना, इन्हीं में एक सोहन नाम का लड़का है और ये सोहन नाम का लड़का इस ग्रुप में जितने भी दूसरे हैं उन सबसे ज़्यादा दौड़ता है, उन सबसे ज़्यादा तेज़ दौड़ता है। तो यहाँ पर भी एक पर्सन की तुलना, एक व्यक्ति की तुलना ग्रुप में दूसरे व्यक्तियों के साथ हो रही है। जैसे यहाँ पे कमल की तुलना दूसरे सभी लड़कों के साथ हो रही थी। तो यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना है कि ये एक तरफ तो एक पर्सन है और दूसरी तरफ दो या दो से ज़्यादा पर्सन्स होने चाहिए, या अगर एक वस्तु है तो दूसरी तरफ दो या दो से ज़्यादा वस्तुएं ही होनी चाहिए, ठीक है ना। उनके एक्शंस की तुलना होती है। यहाँ पे कमल के एक्शन की तुलना ऑल द बॉयज़ इन इनके एक्शंस के साथ हो रही है। यहाँ पे सोहन के एक्शन की तुलना ग्रुप में दूसरे हैं उनके एक्शन के साथ हो रही है, ठीक है ना। एक्शन क्या है, सेइंग, क्योंकि जो एडवर्ब होती है वो वर्ब को मॉडिफाई करती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मोस्ट ब्यूटीफुली जो एडवर्ब है ये सेइंग को मॉडिफाई कर रही है। यहाँ पे जो फास्टेस्ट है ये रन वर्ब को मॉडिफाई कर रही है। जब भी हम comparative या superlative degree यूज करते हैं किसी एडवर्ब की, तो ये जो comparative और superlative degree है ये हाउ का रिप्लाई होती है। जैसे कमल ने गाना गाया, तो ये जो है ये हाउ का रिप्लाई है, ठीक है। कमल ने गाया, कैसे गाया, द मोस्ट ब्यूटीफुली। यहाँ पे देखिए सोहन दौड़ता है, कैसे दौड़ता है, द फास्टेस्ट, तो ये हाउ का रिप्लाई है। तो इस प्रकार से जब भी हम comparative या superlative degree एडवर्ब की यूज करते हैं तो इस एडवर्ब की comparative और superlative डिग्रीज जो होती हैं ये हाउ का रिप्लाई होती हैं। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि जब भी किसी एक पर्सन या किसी एक थिंग, ठीक है, कोई वन पर्सन या वन थिंग, इनके एक्शंस की तुलना, इनके एक्शन की तुलना अगर दूसरे दो या दो से ज़्यादा, ठीक है, दो या दो से ज़्यादा पर्सन्स या थिंग्स इनके एक्शंस के साथ हो तो हम एडवर्ब की superlative degree का प्रयोग करेंगे। Thanks for watching this video. Happy learning. Bye bye.